इस वीडियो में आपको बताऊँगी ब्लाउज की दो डिज़ाइन है, एक ही कलर में काफ़ी सुंदर अंत तक ज़रूर बने।
ये बनारसी साड़ी का ब्लाउज है और देखिए ये इसका अस्तर है, ड्राफ्ट अस्तर पर कर लेते हैं। देखिए ब्लाउज की लंबाई पंद्रह इंच ली है और ये हमारा फोर्टी फोर साइज़ का ब्लाउज है, थर्टीन इंच लिया है। तैयार करेंगे तो फोर्थ भाग इलेवन इंच आएगा और यहाँ पे दो इंच का मार्जिन ले लेते हैं, जो मार्जिन लिया है लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। इसकी मुड्डे five point five inch, shoulder six inch और अभी नेक ड्रॉ करेंगे। तो मैं इसमें डोरी लगाने वाली हूँ तो शोल्डर से थ्री इंच ले रही हूँ। नीचे तक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी जितना डीप हमको रखना है उतना ले लेते हैं, एक मार्किंग और करेंगे। जैसे कि हमको यहाँ पे टेन पॉइंट फाइव इंच रखना है तो यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे टेन पॉइंट फाइव इंच। अभी यहाँ पे जो पार्ट बच रहा है पूरा पंद्रह इंच है तो ये इसका हम साढ़े सात इंच ले लेंगे। साढ़े सात इंच से यहाँ पे इसको ब्रॉड करेंगे तो एक इंच आगे की तरफ मार्किंग कर लेते हैं। अभी देखिए यहाँ से इसी तरीके से थोड़ा सा अंदर की तरफ ले लेंगे और फिर इसको इस तरीके से घुमा देंगे। अभी यहाँ से इसको इस तरीके से लाएंगे। अभी जो इसमें पैच आने वाला है तो देखिए हम यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच पे एक बॉक्स और बना लेते हैं। तो जो वन पॉइंट फाइव इंच से बॉक्स बनाया इस लाइन को इस लाइन से इस तरीके से लाइन ठीक से ड्रॉ कर देंगे। देखिए इसकी शेप कुछ इस तरीके से आएगी। यहाँ पर इतना जो पार्ट है इसमें हमारा डिज़ाइन आ जाएगी और इतना पार्ट का हमारा नेक रहेगा। सेम ड्राफ्ट पर कट कर अभी इसी ड्राफ्ट को रख के कैनवास कट कर लेते हैं। देखिए मैंने कैनवास को डबल फोल्ड कर लिया है। सेम ड्राफ्ट पर कट करूँगी और बाहर इसकी चौड़ाई एक इंच ले लूँगी। देखिए कैनवास मैंने कट कर लिया है, नीचे सीधा ब्लाउज रख दिया है, इसके ऊपर अस्तर और उसके ऊपर जो कैनवास कट किया वो। तो देखिए हम पूरा यहाँ से एक साइड से कमर से इस तरीके से लेते हुए स्टिचिंग डाल देंगे दोनों साइड के पार्टों में और इसको हम कट कर देंगे। फिर इसको पलट के इसकी फिनिशिंग कर देंगे। मैंने ये साड़ी का बॉर्डर है तो ये पीस लिया है, तो देखिए ये है साढ़े चार इंच चौड़ा है। इसको इस तरीके से डबल फोल्ड कर दूंगी और किनारे पे सिलाई लगा के इसको पलट दूंगी। इसी तरीके से मैंने दो प्लेन कपड़े के टुकड़े भी ले लिए हैं, तो इसी तरीके से हम दो प्लेन कपड़े भी यूज कर लेंगे इसमें। देखिए जैसे मैंने बताया था मैंने इसको स्टिच कर लिया है पूरा कमर तक और मैंने ऊपर से थ्री पॉइंट फाइव इंच नीचे डोरी भी स्टिच कर दी है। अभी इसको हम पलट देंगे। तो देखिए इसको मैंने पूरा स्टिच कर दिया है, प्लेट भी डाल दी है पाँच इंच लंबी। ये मैंने गोल्ड कलर की लेस ली है। तो देखिए शोल्डर से लेके हम पूरा इसको कमर तक स्टिच कर देंगे लेस।
देखिए ये डबल लेस मैंने इसमें स्टिच कर दी है। इसी तरह मैंने दूसरा पीस भी तैयार कर लिया है। जो मैंने बॉर्डर लिया था इसको मैंने यहाँ पे स्टिच डाल दिया है और स्टिच डालने के बाद इसको हम पलट दें। देखिए पलटने के बाद ये इस तरीके से तैयार हो गया है। अभी जो लेस हमने यहाँ पे लगाई है वही लेस हम इसके ऊपर भी लगा देते हैं। तो देखिए इसी तरीके से मैंने जो दो प्लेन कपड़ा लिया था उसके भी इसी तरह से डिज़ाइन तैयार कर लिए और एक पेपर ले लिया है। इस पेपर पे जो बॉर्डर वाली डिज़ाइन है इसको हम बीच में रखेंगे और ऊपर नीचे इन तीनों पीसों को रख लेंगे एकदम बराबर से और किनारे पे सिलाई डाल के इनको तैयार कर लेते हैं। देखिए नीचे से हम स्टार्ट करते हैं। जो हमने ये पट्टी देखिए यहाँ पे जो डिज़ाइन ली थी तो एकदम कमर से ही इस तरीके से यहाँ पर पिन से इसको तैयार कर लेंगे पहले और बाद में सिलाई डाल लेंगे। तो जो ये गैप होना चाहिए, जैसे हमने 1.5 इंच में लिया था तो आपको ये टोटल तीन इंच का गैप होना चाहिए। उस हिसाब से आप मार्किंग करके और फिर इसको तैयार कर लें। जैसे कि मैंने ये मार्किंग कर चुकी हूँ तो मैं यहाँ पर इसको पिन से पहले तैयार कर लेती हूँ, फिर सिलाई डाल दूँ। देखिए यहाँ पर भी मैंने डबल स्टिच डाल दी है, सेम इधर भी डाल दी है। इससे क्या है, जो हमारी ये डिज़ाइन है अच्छे से सेट हो जाएँगी। दोनों तरफ मैंने Stitching डाल दी। तो आप देख रहे हैं बीच में हमारी कितनी सुंदर ये डिज़ाइन दिख रही है, लेस भी आ रही है, मोती भी आ रहे हैं और देखिए साइड में ये हमारे डबल लेस आ रही है, तो इसका लुक काफ़ी अच्छा आ रहा है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर से ब्लाउज की बैक नेक डिज़ाइन
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.